Welcome to world of technical. मैं Anjali Laxkar आज आपको वर्कशॉप कैलकुलेशन का महत्वपूर्ण टॉपिक धातु और अधातु, metals and Non-Metals पढ़ाने जा रही हूँ। इससे पहले हमने गुरुत्वाकर्षण बल का टॉपिक कंप्लीट किया था, वो किस प्रकार से कार्य करते हैं, उनकी क्या क्या Properties होती है, उनके बारे में पढ़े थे। आज हम पढ़ेंगे धातु और अधातु के गुणों के बारे में। धातु अधातु से किस प्रकार अलग होती है। ये क्या है? आवर्त सारणी। इसको क्या बोलते हैं? Periodic table. इसमें क्या होता है, ये जो दो ब्लॉक होते हैं इसको क्या बोलते हैं? एस। यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या होता है? ये डी ब्लॉक। ये कौन सा ब्लॉक होता है? एक दो तीन चार पाँच छः, इसको क्या बोलते हैं? P block. जो नीचे दो ब्लॉक होते हैं इसको क्या बोलते हैं? F block. अब इसमें देखेंगे कि metals कौन सी होती है, Non-metals कौन सी होती है और उपधातुएं कौन सी होती है। मेटेलॉइड्स जो रेड कलर में दिख रही है वो कौन सी है? धातुएं, मतलब ये क्या है? Metals. और जो ब्लू कलर में दिख रही है वो क्या कहलाएगी इसमें? Non-metals, अधातुएं। और जो येलो कलर में दिख रही है उसको क्या बोलेंगे? UPDHATU, मतलब मेटेलॉइड्स। धातुएं और अधातुएं दोनों मिलकर किसका निर्माण करती है? उपधातुओं। उपधातुओं का। उपधातुओं में क्या क्या गुण होते हैं? धातुओं के भी गुण होते हैं और अधातुओं के भी गुण होते हैं। ये जो हाइड्रोजन है ये किस में काउंट आता है? अधातुओं में। अब धातुएं कौन कौन से ब्लॉक में पाई जाती है? एस। ये कौन सा ब्लॉक है? एस। और ये कौन सा ब्लॉक है? डी। इसमें भी क्या है? धातुएं। और ये कौन सा ब्लॉक है? पी। इसमें भी कौन सी आ रही है? धातुएं। एफ ब्लॉक में भी कौन सी है? धातुएं। मतलब जो धातुएं है वो एस ब्लॉक में भी पाई जाती है, डी में भी पाई जाती है और एफ में भी पाई जाती है और पी में भी पाई जाती है। अब देखेंगे अधातुएं कौन कौन से ब्लॉक में पाई जाती है। अधातुएं कहाँ कहाँ दिख रही है? एक तो एस ब्लॉक में, दूसरी पी ब्लॉक में। मतलब अधातुएं कौन से ब्लॉक में पाई जाती है? एस और पी ब्लॉक में। इसके बाद देखते हैं उपधातुएं कौन से ब्लॉक में पाई जाती है। ये कौन सा ब्लॉक है? पी। तो उपधातुएं कौन से ब्लॉक में आएगी? पी में। और ये आवर्त सारणी में धातुएं किस साइड रहती है? बाएं साइड। अधातुएं किस साइड है आवर्त सारणी में? दाएं साइड। मेटेलॉइड्स है वो किस कहाँ है? मध्य में। मतलब इन दोनों के कहाँ है? मध्य में, metals और Non-metals के बीच में। ये हो गया धातु और अधातु मेटेलॉइड्स में अंतर। धातुओं के एग्जाम्पल क्या क्या हो जाएंगे? लिथियम, सोडियम, ये क्या हो जाएगा? पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम, कैल्शियम, ये सब किस में आएंगे? धातुओं में। और ये किस में आएंगे? अधातुओं में। ये लास्ट वाली क्या होती है? गैसें।
हाइड्रोजन भी क्या है? एक गैस। ये भी क्या होती है? Helium, neon, argon, krypton, xenon, ये सब किस में आएगी? अधातुओं में। ये किसके एग्जाम्पल हो गए अब? अधातुओं के। ये किसके हो जाएंगे? उपधातुओं के, जैसे सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, टेलेनियम हो गया, बोरोन हो गया, ये किस में आएंगे? उपधातुओं में। आवर्त सारणी में कुल तत्व कितने? 118। अब इनमें देखेंगे धातुएं, अधातुएं, उपधातुएं कौन सी होती है। ये कौन सी है? धातुएं, जैसे एल्यूमिनियम हो गया, आयरन हो गया, स्टील हो गया। ये कौन सा है? कार्बन, रेड फास्फोरस, सल्फर, ये किस में आएंगे? अधातुओं में। और ये क्या है? बोरोन हो गया, टेलेनियम हो गया, ये किस में आएगा? उपधातुओं में। इसका अर्थ क्या होता है धातुओं में? धातुएं कैसे व्यवहार करती है? उच्चतम डिग्री का। और अधातुएं कैसा व्यवहार करती है? मतलब इनमें क्या नहीं पाया जाता? धात्विक गुण। धातु कैसी होती है? कठोर अवस्था में पाई जाती है। और उपधातुएं कौन सी होती है? जो धातु और अधातुओं से मिलकर बनती है। जैसा कि मैंने सारणी में बताया था कि आवर्त सारणी में स्थिति कैसी होती है धातुओं की, ये कहाँ पाई जाती है? बाईं ओर। जैसा कि मैंने बताया धातुएं कहाँ पाई जाती है आवर्त सारणी में? बाईं ओर। अधातुएं कहाँ पाई जाती है? दाईं ओर। और जो उपधातुएं होती है वो कहाँ पाई जाती है? मध्य में, मतलब बीच में। ये हो गया इन तीनों के बीच में अंतर। ब्लॉक की स्थिति बताए तो धातुएं कहाँ होती है? एस पी डी एफ में। और उपधातुएं कहाँ होती है? पी ब्लॉक में। और अधातुएं कहाँ होती है? एस और पी ब्लॉक में। धातुएं कैसी होती है? चमकदार, मतलब ये क्या करती है? शाइन। लेकिन जो अधातुएं होती है वो कैसी होती है? डल, मतलब उदासीन, उनमें कोई चमक नहीं पाई जाती। UPDHATU की बात करें तो कैसी होती है उपधातुएं? चमकदार भी होती है और डल भी, क्योंकि इसमें किसका गुण होता है? धातु और अधातुओं का। ये विद्युत की क्या होती है? सुचालक। और ये क्या होती है? मतलब इसमें चालकता नहीं पाई जाती। ये विद्युत की सुचालक होती है, मतलब इसमें करंट ज्यादा फ्लो करता है। और ये क्या होती है? चालकता रहित। और उपधातुओं में क्या हो जाएगी? चालकता का गुण भी रहेगा और मतलब चालकता का गुण रहेगा, लेकिन धातुओं से क्या रहेगा? कम, और अधातुओं से ज्यादा। अब देखते हैं तन्यता और आघात वर्धनीयता क्या होती है। तन्यता को बोलते हैं ductility और आघात वर्धनीयता को बोलते malleability. क्या होती है तन्यता? तन्यता किस प्रकार से होती है? जैसे ये कोई ठोस धातु है, इससे क्या बना रहे?
तार, मतलब किसी ठोस धातु को खींचकर एक लंबाई में तार बनाया जा सके उसको क्या बोलेंगे? डक्टिलिटी, मतलब तन्यता। और आघातवर्धनीयता किसको बोलेंगे? जैसे हथौड़े से या मशीन से पीट कर क्या किया जाए, उनसे चादर बनाया जाए। malleability क्या होती है? किसी हथौड़े से या मशीन से पीट कर क्या बनाई जाए? चादर, उसी को क्या बोलेंगे? malleability. जैसे इसमें दिख रहा है मेटल कैसे होती है? साइनी, और ये नॉन मेटल कैसी होती है? डल। और UPDHATU में क्या होता है? ये साइनी भी होती है और डल भी होती है। हम समझे यहाँ पर तन्यता, आघातवर्धनीयता, मतलब किसी वस्तु पर क्या कर रहे हैं? चोट मार रहे हैं, इससे क्या बन रही है? चादर, इसी को क्या बोलेंगे? आघातवर्धनीयता। इसके बाद एग्जाम्पल हो गए, जैसे इसमें lithium, sodium, calcium, magnesium, beryllium, iron, copper, zinc. इसमें हो जाएगा बोरोन, जैसे पीछे वाली गैस है उसका आयोडीन हो जाएगा, ब्रोमीन हो जाएगा, आर्गन हो जाएगी। और ये ये क्या हो जाएगा? Arsenic, tellurium, antimony, polonium, tennessine आदि। अब पढ़ेंगे हम आगे धातुओं के भौतिक गुणधर्म क्या होते हैं, physical properties ऑफ मेटल। सबसे पहले देखते हैं सामान्य ताप पर ये कैसी अवस्था में रहती है? ठोस अवस्था में। कब? पारा, पारा क्या होता है? धातु, लेकिन फिर भी ये किस में पाया जाता है? लिक्विड में। जैसा ये क्या है? मरकरी, इसी को क्या बोलते हैं? पारा। ये होती तो धातु है, लेकिन किस में पाई जाती है? लिक्विड में। पारे मतलब Hg के अतिरिक्त पारा किस में पाया जाता है? धातु होते हुए भी लिक्विड में। सभी DHATUE सामान्य ताप पर 20 से 25 डिग्री सेल्सियस पर किस में पाई जाती है? ठोस अवस्था में। अगर इसकी कठोरता देखें, मतलब हार्डनेस देखें, तो सामान्य DHATUE कठोर होती है, मतलब ये कैसी होती है? हार्ड टाइप में। क्या होती है ये? कठोर। लेकिन उनकी कठोरता का स्तर भिन्न भिन्न होता है, मतलब अलग अलग धातु में क्या होता है? अलग अलग का हार्डनेस है वो अलग अलग प्रकार से होता है। लेकिन लिथियम, सोडियम और पोटेशियम है तो ये धातु, लेकिन फिर भी किस अवस्था में पाई जाती है? मुलायम अवस्था में। कौन कौन सी? लिथियम, सोडियम और पोटेशियम। होती कैसी है ये? धातु है, लेकिन ये किस में पाई जाती है?
मुलायम अवस्था में, इसलिए इनको क्या कर सकते हैं? चाकू से आसानी से काट सकते हैं। किस किस को? लिथियम, सोडियम, पोटेशियम को। नेक्स्ट है हमारा आघात वर्धनीयता, malleability क्या होती है? क्या होती है malleability? जैसे कोई धातु है, उस पर चोट मारेंगे तो वो किस में चेंज हो जाएगी? चादर में। उसी को क्या बोलेंगे? आघात वर्धनीयता। ऊष्मा एवं विद्युत की चालक। धातु क्या होती है? ऊष्मा की सुचालक। धातुएं ऊष्मा एवं विद्युत की चालक होती है। सबसे ज्यादा चालकता का गुण किसमें पाया जाता है? चांदी और तांबे में। लेकिन जो सीसा और पारा है ये क्या है? इसके अपवाद, क्योंकि ये किस में रहते हैं? लिक्विड फॉर्म में। जो ऊष्मा के क्या कहलाते हैं? कुचालक। ये क्या है? इसके अपवाद कौन से हो जाएंगे? सीसा और पारा, जो कि क्या है? ऊष्मा के कुचालक, मतलब इनमें से करंट फ्लो नहीं होता। अगर देखें बेस्ट conductivity तो किस में पाई जाती है? सिल्वर में। मतलब सबसे ज्यादा चालकता का गुण किस में पाया जाता है? सिल्वर में। और हिट में देखें, अगर बेस्ट कंडक्टर ऑफ हिट देखें तो किस में पाया जाता है? डायमंड में। कैसे पाया जाता है इसमें? जैसे ये कोई वायर है, इसमें क्या होता है? वस्तुएं कहाँ कहाँ है? पास पास में। अगर यहाँ से एक को गिराएंगे तो ये क्या होगी? सारी, इसके बाद ये गिरने लगेगी, इसके बाद ये गिरने लगेगी, इसके बाद ये गिरने लगेगी। मतलब ये कैसे होगी? ऐसे। तो इसमें डायमंड में क्या होता है? चालकता का गुण ज्यादा पाया जाता है, मतलब उष्मा का गुण ज्यादा पाया जाता है। ये कैसी धातु है? डायमंड क्या है? एक अधातु। लेकिन फिर भी इसमें से क्या होता है? जैसे जैसे यहाँ से करंट फ्लो करेंगे तो यहाँ से ये इसके पास आएगी, ये इसके पास आएगी, मतलब ये जल्दी से कार्य करना शुरू कर देगी। ये अधातु होते हुए भी किसका गुण दर्शाती है? धातु का। क्या है ये? एक best conductor of heat. Next है उच्च गलनांक एवं क्वथनांक। धातुओं के क्या होते हैं? उच्च गलनांक और क्वथनांक, मतलब मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? ज्यादा। सबसे ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट किसका ज्यादा होता है? टंगस्टन का। टंगस्टन का यूज कहाँ किया जाता है? बल्ब में। धातुओं के गलनांक एवं क्वथनांक सामान्यतः उच्च होते हैं, लेकिन जैसे कोबाल्ट, निकल, आयरन आदि टंगस्टन का गलनांक सर्वोच्च होता है। इन सब धातुओं में से सबसे ज्यादा गलनांक किसका होता है? टंगस्टन का। टंगस्टन का यूज कहाँ किया जाता है? बल्ब में।
अधिकांश क्षारीय धातुओं के गलनांक एवं क्वथनांक निम्न होते हैं। क्षारीय धातु कौन सी होती है? जो एस ब्लॉक में पाई जाती है। जो फर्स्ट वर्ग है उसको क्या बोलेंगे? क्षारीय धातुएं। इसके एग्जाम्पल हो गए जैसे रूबिडियम, फ्रांसियम, सीजियम। अब क्या है? ध्वन्यात्मक अथवा अनुनाद पूर्ण। फोनोलॉजी और रेसोनेंट क्या होता है? इसमें क्या होता है? जैसे ये घड़ी है, इस पर चोट मारेंगे तो क्या होगी? ध्वनि उत्पन्न। इसी को क्या बोलते हैं? अनुनाद पूर्ण। जैसे ये है स्कूल की क्या है ये घंटी, इसको क्या करते हैं? जब छुट्टी होने का टाइम होता तब क्या बजाते हैं? घंटी। मतलब इससे क्या उत्पन्न होगी? ध्वनि। उसी को क्या बोलेंगे? अनुनाद पूर्ण, रेसोनेंट या फोनोलॉजी। लगभग सभी धातुएं किसी ठोस सतह से टकराने पर अथवा उन पर चोट किए जाने पर ध्वनि उत्पन्न करती है। यही कारण है परंपरागत अलार्म घड़ियां तथा विद्यालय की घंटियां धातु से निर्मित होती है। ये किससे निर्मित होती है? दोनों धातुओं से। नेक्स्ट है हमारा धातुओं के रासायनिक गुणधर्म। क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। जैसे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है? जैसे one S two, two S two, three S two. इसमें क्या होता है? हाइड्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? एक। हाइड्रोजन के बाद क्या आता है? हीलियम। उसमें कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? दो। एस ब्लॉक में कितने इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं? दो। पी में कितने भरे जा सकते हैं? छः। डी में कितने भरे जा सकते हैं? दस। और एफ ब्लॉक में कितने इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं? चौदह। इसमें क्या होता है? फर्स्ट ब्लॉक होता है, उसमें जैसे हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन है? एक। हीलियम में कितने इलेक्ट्रॉन है? दो। इसमें क्या होगा? ये जो दो, दो इलेक्ट्रॉन है ये तो क्या कर लेंगे? स्थायी कक्षक बना लेंगे। लेकिन जो लिथियम है उसमें क्या हो जाएंगे? तीन इलेक्ट्रॉन। तो एक इलेक्ट्रॉन क्या रहेगा इसमें? फ्री, मतलब one S two, two S one. इसमें एक इलेक्ट्रॉन क्या रहेगा? फ्री। तो ये क्या कर लेगा? अपना इलेक्ट्रॉन दूसरे को दे देगा, जिससे क्या बन जाएगा इसमें? धनायन। जब कोई धातु अपना इलेक्ट्रॉन दूसरे को देती है, मतलब अपना इलेक्ट्रॉन त्यागती है या डोनेट करती है, ये क्या हो जाती है फिर? धनायन। लेकिन जब कोई अधातु, अधातु का गुण क्या होता है? इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने का, तो ये इसके ऊपर कौन सा चार्ज आता है? माइनस। लेकिन धातुओं पर कौन सा चार्ज आएगा? प्लस। क्यों? क्योंकि ये क्या करती है? Electron donate.
ये क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। धातुओं के परमाणु के बाह्यतम कोश में सामान्यतः एक से तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, अर्थात इनका अष्टक क्या नहीं होता? पूर्ण। ये क्या रहते हैं? अपूर्ण। मतलब इनके ऊपर एक या दो या तीन इलेक्ट्रॉन बाह्यतम कोश में रहते हैं, जिससे क्या करते हैं? अपने इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं? दूसरों को देते हैं। जैसे अधातु हो गई, उनको क्या देंगे? ये इलेक्ट्रॉन। फिर क्या कर लेंगे? अपने ऊपर प्लस चार्ज आवेशित, अर्थात इनका अष्टक अपूर्ण होता है। यही कारण है कि धातुएं अन्य तत्वों की अपेक्षा अधिक क्रियाशील होती है। धातुओं का कौन सा गुण होता है? ये क्या होती है? क्रियाशील। धातुएं धनायन बनाती है और ये हमेशा इलेक्ट्रॉन क्या करती है? डोनेट। डोनेट करेगी तो इन पे कौन सा चार्ज आएगा? प्लस। अधातुएं इलेक्ट्रॉन ग्रहण करती है तो कौन सा चार्ज आएगा उन पर? माइनस। अगर इनकी धनायन प्रगति ज्यादा होगी तो ऋणायन ऋणायन की क्या हो जाएगी? कम है। मतलब धातुओं की जो विद्युत ऋणता है वो क्या होती है? कम है। नेक्स्ट है हमारा ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया। धातुएं ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाती है? धातु ऑक्साइड। जैसे ये धातु है कोई, ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करेगी तो क्या क्या बनाएगी? धातु ऑक्साइड। जैसे कोई धातु लेते हैं आयरन, आयरन का जो प्रतीक होता है वो क्या होता है? Fe। ये धातु ले रहे, इसमें क्या कर रहे हैं? ऑक्सीजन के साथ में क्या करवा रहे? रिएक्शन। तो क्या बनेगा ये? आयरन ऑक्साइड। मतलब क्या बनाता है ये? धातु के साथ में ऑक्साइड। लगभग सभी धातुएं ऑक्सीजन वायु में उपस्थित, वायु वायु मतलब O2, ऑक्सीजन को किससे लेते हैं? O2, मतलब इसके कितने अणु आते हैं साथ में? दो अणु करके धात्विक ऑक्साइड का निर्माण करती है। ये अभिक्रिया दहन कहलाती है। क्या कहलाती है ये अभिक्रिया? दहन। अब करवाते हैं जल के साथ में अभिक्रिया। इससे पहले हम देखेंगे जो सोडियम और पोटेशियम होते हैं, क्या गुण होता है इनका? पोटेशियम और सोडियम सामान्य ताप पर वायु की उपस्थिति में क्या करती है? ये जलने लग जाती है। कौन कौन सी? सोडियम और पोटेशियम। इसलिए इनको किस में रखा जाता है? मिट्टी के तेल में। मैग्नीज सामान्य ताप पर ऑक्सीजन से क्रिया नहीं करती। जो मैग्नीज धातु होती है वो किससे क्रिया नहीं करती? ऑक्सीजन से। परंतु गर्म करने पर, जब इसको गर्म किया जाता है मैग्नीज धातु को, तब ये क्या करती है? तेज प्रकाश उत्पन्न करती है और अधिक उष्मा के साथ क्या करती है? जलने लग जाती है।
जिससे किसका निर्माण होता है? मैग्नीज ऑक्साइड का। ये क्या करती है? सामान्य ताप पर, मतलब नॉर्मल टेम्परेचर पर ये धातु ऑक्सीजन के साथ क्रिया नहीं करती, लेकिन गर्म करते इसको तब क्या करती है? ये तेज प्रकाश और ऊष्मा उत्पन्न करती है, जिससे किसका निर्माण होता है? मैग्नीज ऑक्साइड का। जो लोह धातु होती है वो शुष्क वायु में रखने पर जलती नहीं है, लेकिन जब इसी धातु को, मतलब आयरन को, जब आर्द्र, आर्द्र क्या होता है? नमी, वाष्प, इनके मध्य लंबे समय तक रखने पर इन पर क्या हो जाता है? रस्टिंग, मतलब इन पे क्या हो जाती है? जंग जम जाती है। इसी को क्या बोलते हैं? जंग लगना। जब आयरन को लंबे समय तक आर्द्र में रखा जाता है तो इन पे क्या हो जाता है? जंग लग जाती है। ये किसका है? लोहे धातु के लिए। क्या होता है? ये किस प्रकार से क्रिया करती है? ये क्या है? आयरन। ये क्या है? वायु। ये क्या है? जल। इस, ये एक प्रकार की क्या है? आर्द्र, मतलब ये क्या है? एक प्रकार का वाष्प। जब इसमें रखा जाता है तो क्या हो जाता है? इसमें जंग लग जाता है। जंग का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? F E three O four dot H two O. ये किसके साथ क्रिया कर लेगी? ऑक्सीजन और जल के साथ में। फिर क्या हो जाएगा इसमें? जंग की प्रक्रिया स्टार्ट। नेक्स्ट है जल के साथ अभिक्रिया। जल के साथ अभिक्रिया करके धातु क्या करती है? हाइड्रोजन गैस का निर्माण। जैसे धातु जल के साथ अभिक्रिया करके धातु हाइड्रोक्साइड तथा हाइड्रोजन गैस का निर्माण करती है। सभी धातुएं जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती, मतलब जितनी भी धातुएं वो सभी किससे अभिक्रिया नहीं करती? जल के साथ में। कुछ ही धातुएं ऐसी है जो जल के साथ क्या करती है? अभिक्रिया। जैसे देखते हैं ये क्या है? सोडियम। ये जल के साथ अभिक्रिया करेगी। ये किसमें है? सॉलिड में। मतलब क्या होती है धातुएं? सॉलिड, ठोस अवस्था में। जल किसमें होता है? लिक्विड अवस्था में। जब इन दोनों को क्रिया करवाएंगे तो क्या बन जाएगा ये? सोडियम हाइड्रोक्साइड। मतलब ये क्या बन रहा है? धातु हाइड्रोक्साइड। जो ओ एच है इसका मतलब क्या है? हाइड्रोक्साइड। कौन सी गैस निकाल रही है ये? एच टू। जी का मतलब क्या है यहाँ पर? गैस अवस्था में। जैसे कैल्शियम लेते हैं, कैल्शियम ये किसमें है? सॉलिड में। ये एच टू ओ किसमें है? लिक्विड में। एच टू ओ का मतलब क्या है यहाँ पर? जल।
ये किसमें चेंज हो जाएगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में। OH का मतलब क्या है? हाइड्रोक्साइड। क्या निकालेगा साथ में? H2। अब क्या बोल रही है आगे? सभी धातुएं जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती, परंतु क्षारीय धातु जल के साथ अभिक्रिया करती है। जो एस ब्लॉक है उसमें जो फर्स्ट लाइन है वो क्या है? क्षारीय धातु है। नेक्स्ट है एल्यूमिनियम, आयरन और जिंक जैसी धातुएं न तो ठंडे के साथ और ना ही गर्म पानी के साथ अभिक्रिया करती है, लेकिन ये क्या करती है? भाप के साथ अभिक्रिया करती है, जिससे क्या बनाती है ये? धातु ऑक्साइड। मतलब कुछ धातु है जैसे एल्यूमिनियम हो गया, जिंक हो गया, ये धातुएं क्या करती है? ना तो गर्म पानी के साथ अभिक्रिया करती है और ना ही ठंडे पानी के साथ अभिक्रिया करती है। ये किसके साथ अभिक्रिया करेगी? वाष्प के साथ। और किसका निर्माण करेगी? धातु ऑक्साइड का। मतलब यहाँ लेते हैं एल्यूमिनियम प्लस क्या होगा इसमें? वाष्प। किसका निर्माण करेगी ये? धातु ऑक्साइड का, धातु ऑक्साइड। अब कुछ धातुएं ऐसी है जो जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती, जैसे लेड हो गया, लेड को क्या बोल लिखते हैं? पीबी। सिल्वर हो गया, कॉपर हो गया, कॉपर को क्या लिखेंगे? सीयू। ये क्या करती है? जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती। आज के लिए इतना ही। अब मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में जो अधातु के साथ में और ALLOY मिश्र धातु के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।